साल 2021 का आज पहला सूर्य ग्रहन लग रहा है यह सूर्य ग्रहन के दुरान रिंग ओफ फायर के स्थिती बनेगी सूर्य ग्रहन भारत में केवल दो राजियों में अरुनाचल प्रदेश और लद्दा के कुछ हिस्सों में ही सूर्यास्त से कुछ समय पहले दिखाए देगा यह ग्रहन भारतिय समय नुसार सुभा 11 बचकर 42 मिनट से शाम 6 बचकर 41 मिनट तक जारी रहेगा इन दो राजियों में दिखेगा सूर्य ग्रहन अरुनाचल प्रदेश से शाम लगभग 5 बचकर 42 मिनट पर खगोलिय घट्टा को देखा जा सकेगा वही लद्दा के उतरी हिस्से से लगभग 6 बजे सूर्य ग्रहन देखा जा सकेगा साल 2021 में कुल 4 ग्रहन लगेगा इसमें 2 चंद्र ग्रहन और 2 सूर्य ग्रहन होगा साल का पहला चंद्र ग्रहन 26 मई 2021 को लगा था जबकि पहला सूर्य ग्रहन आज 10 जून को लगेगा जोतिश शास्त्र के अनुसार सूरे ग्रहन का असर बारा राश्यों पर देखने को मिलता है किसी में इसका असर देखने को मिलता है जबकि किसी पर इसका जादा प्रभाव पड़ता है ऐसे में सूरे ग्रहन के दुरान जातकों को अपने आराध्य देव की पूजा पाट करनी चाहिए सूरे ग्रहन के दुरान भोजन नहीं करना चाहिए ग्रहन से पूर्विय समाप्त होने के बाद ही भोजन करे सूरे ग्रहन के दुरान किसी प्रकार की यात्रा से बचे इस दिन शनी जैंति भी है शनी देव की इस दिन विशेश पूजा की जाती है जिन लोगों पर शनी की साड़े साती शनी की दशा चल रही है उन्हें इस दिन विशेश पूजा और दान करना चाहिए पंचांक एनुसार 10 जून गुरवार को जेश्ट मास की कृष्ण पक्ष की अमावस्यती थी है मानिता है कि जिस समय शनी देव का जन्म हुआ था ओजिन यही ती थी थी इस बार शनी जैनती का पर्व 10 जून को मनाया जाएगा भीरो रिपोर्ट वी न्यूस